ऑलराइट, तो देखिए अब हम थोड़ा सा फॉर्मल वर्जन ऑफ k-means पे आ जाते हैं। हमारे नोट्स जो मेन नोट्स हैं वो देखिए अभी भी C S two twenty nine machine learning जो स्टैनफोर्ड का जो कोर्स है उसके जो मेन नोट्स हैं वहीं से हैं। चैप्टर टेन में हम अभी बात कर रहे हैं Clustering एंड k-means algorithm की। तो अब देखिए जो k-means algorithm है this is, तो अब देखिए हम k-means algorithm यहाँ पे लिखते हैं आपके लिए। Step one, initialize cluster centroids. तो जो लास्ट वीडियो में हमने pink points and green points की बात की थी उनकी बात हो रही है क्लस्टर सेंट्रॉइड्स। अब आप उनको बोल दीजिए म्यू वन म्यू टू, मान लीजिए ऐसे के हैं तो all the way until mu k and hence the name k means algorithm in R to the D. R to the D का क्या मतलब है? देखिए आप डी डायमेंशनल डेटा की बात कर रहे हैं। ओके, सेकेंड स्टेप, तो डी हमारे पुराने एग्जाम्पल के केस में क्या था? डी हमारे पुराने एग्जाम्पल के केस में था टू, राइट। देखिए एक्स और वाई ये हमारे दो डायमेंशंस थे। ओके, तो डी इस केस में दो था, बट इन जनरल ये कुछ भी हो सकता है, so that's why we are keeping it D. अब आपने इनिशियलाइज कर दिया है क्लस्टर सेंट्रॉइड्स, तो के थे उनको हमने इनिशियलाइज कर दिया है। Now repeat until convergence, तो ये अब देखिए अपने एक लूप में है, तो ये कहीं देखने से लग रहा है कि वाइल लूप जैसी बात हो रही है। So repeat until convergence for every I set C I equal to argmin j mod x I minus mu j. Okay, and ये आप फ्रोबीनियस नॉर्म की बात कर रहे हैं। सो बेसिकली देखिए फॉर ऑल आई, अब अपने पास इसमें आई का सिग्निफिकेंस क्या है? आई आपके सारे के सारे पॉइंट्स हैं। तो अपने लास्ट एग्जांपल में आई की वैल्यू सिक्स थी, तो जितने पॉइंट्स हैं आपके पास, जितने डेटा के एग्जांपल्स हैं, जितने पॉइंट्स हैं वो सारे आई हैं। So I basically goes from one to n.
अब इस लाइन का देखिए मतलब क्या है, राइट। आर्गमिन अगेन आपके Machine Learning में बहुत जगह आएगी ये चीज। अब देखिए एक्स आई क्या है और म्यू जे क्या है। म्यू जे आपका एक सेंट्रोइड का कोऑर्डिनेट है। अब जे देखिए, आर्ग मिन जे का क्या मतलब है यहां पे, आई के लिए कोई भी एक पॉइंट लीजिए, आईथ पॉइंट, लेकिन आप ये सारे आई के लिए करेंगे तो आप क्या करेंगे, सी आई को सेट कर रहे हैं arg min X I minus mu J. ये देखिए डिस्टेंस है, ओके, ये डिस्टेंस क्या बोल रही है, एक्स आई मतलब जो आईथ पॉइंट है। तो अब देखिए इसमें अपने जो ट्रेनिंग जो, जो बेसिकली डेटा सेट है वो अपन बोल देते हैं कि x one x two all the way until x n तक है, ओके। तो ये अपने एन डेटा पॉइंट्स हैं। तो अब देखिए आईथ पॉइंट, अब आप ये क्या करेंगे, फॉर ऑल आई, सारे आई के लिए करेंगे, तो यानी कि इन सभी आई, इन सभी डेटा पॉइंट्स के लिए करेंगे। क्या करेंगे, याद होगा अपने लास्ट में क्या किया था, हर एक डेटा पॉइंट को हमने सारे के सारे म्यूजेस से चेक किया था। तो हर एक डेटा पॉइंट आपके हर एक क्लस्टर जो आपने सेंट्रोइड लिया है उससे आप उसका डिस्टेंस निकालेंगे। ये देखिए कुछ नहीं है, this coordinate minus this coordinate, basically आप ये डिस्टेंस निकाल रहे हैं। और किसके लिए निकाल रहे हैं, हर एक आई के लिए निकाल रहे हैं, हर एक पॉइंट के लिए आप ये डिस्टेंस निकाल रहे हैं। तो ये तो देखिए सिर्फ डिस्टेंस निकालना हो गया। यहां पे आप क्या कर रहे हैं, आर्ग मिन जे, इसका बेसिकली मतलब हुआ कि आप फाइनली उस जे को चूज करेंगे जो इस पूरी चीज को मिनिमाइज करता है, यानी कि किसी एक पॉइंट आई के लिए, भाई किसी एक पॉइंट आई के लिए वो सबके पास में तो होगा नहीं, कोई एक सेंट्रोइड होगा जिसके वो नजदीक होगा। तो ये वाला जो जे आप चुनेंगे वो वो होगा जो मिनिमाइज करता है इस डिस्टेंस को, ओके। देखिए एक्सआई हमारे सारे पॉइंट्स हैं, ओके, जितने भी हमारे डेटा पॉइंट्स हैं उन सारे की बात हो रही है। नाउ ये हमारे क्लस्टर सेंटर्स हैं, के क्लस्टर सेंटर्स हैं हमारे पास, देखिए म्यू वन से लेके म्यू के, और ये हमारे पास जो पॉइंट्स हैं वो वन से लेके एन तक हैं। अब इसमें आप क्या करेंगे, ये डिस्टेंस निकालेंगे। ये डिस्टेंस बेसिकली कुछ नहीं है, जो यूक्लिडियन ज्योमेट्री का जो डिस्टेंस है अपने, वही डिस्टेंस की बात हो रही है। तो आप इन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकालिए। तो मान लीजिए i इक्वल टू वन, तो पहले पॉइंट के लिए क्या होगा, आप म्यू जे देखिए, आर्ग मीन जे, अब जे कहां से कहां तक जा सकता है? जे देखिए, जे जो है ये बेसिकली एक से लेके के तक जा सकता है। तो आर्ग मिन का क्या मतलब है यहां पे कि एक पॉइंट के लिए, xi के लिए, एक पॉइंट के लिए आप वो जे चुनिए, राइट, जो इस वैल्यू को मिनिमाइज करता हो। भाई इस वैल्यू को मिनिमाइज करता होगा मतलब क्या हुआ कि ये वाला पॉइंट सबसे ज्यादा जिस सेंट्रोइड के नजदीक है, आप ये सी आई उसको असाइन कर दो। Okay, J set mu j equal to summation now for each j set mu j equal to summation क्या था अपना, देखिए I equal to 1 to n, भाई n points हैं, 1 ci equal to j xi divided by summation I equal to 1 to n 1 ci equal to j। देखिए ये फॉर्मूला अगेन देखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन है ये बहुत सिंपल सा। अब ये एल्गोरिथम देखिए, ये देखिए क्या बात कर रहा है। अब ये फॉर्मूले में देखिए क्या है, हम बात कर लेते हैं। I equal to one to n है अपना सारे के सारे पॉइंट्स, तो म्यू जे की वैल्यू आप निकाल रहे हैं। तो म्यू जे क्या है, अपने क्लस्टर सेंटर्स हैं। ओके, तो क्लस्टर सेंटर्स की आप बेसिकली वैल्यू निकाल रहे हैं। इस नोटेशन का मतलब यह है कि C I equal to J है तो ये वन रहेगा, एल्स ये जीरो रहेगा। ओके, तो C I equal to J, अब C I equal to J का क्या मतलब है भाई, क्लस्टर, देखिए सी आई का क्या मतलब है कि आईथ पॉइंट को जेथ क्लस्टर असाइन हुआ है। ओके, इसका बेसिकली मतलब ये है। तो अगर आईथ पॉइंट को जेथ क्लस्टर असाइन हो रखा है तो आप उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स यूज करेंगे। बेसिकली हम अपडेट कर रहे थे, तो हम कैसे अपडेट कर रहे थे? ऑलराइट, तो वापस देखिए यहाँ पे हम जब ये वैल्यूज अपडेट कर रहे थे, हम क्या कर रहे थे भाई, पिंक वाले क्लस्टर्स, तो पिंक में दो पॉइंट्स हैं तो हम x1 और x2 को ही तो लेंगे ना भाई। पिंक वाले क्लस्टर, इस क्लस्टर का सेंट्रोइड निकालने के लिए हम कोई ग्रीन वाले क्लस्टर के पॉइंट्स थोड़ी लेने लग जाएंगे। तो जो पॉइंट जिस क्लस्टर को बिलोंग करता है, तो देखिए यहां पे x1 x2 ही आएगा, x3 x4 x5 x6 ये यहां पे नहीं आएगा। And at the same time यहां पे देखिए ग्रीन क्लस्टर्स ही आएंगे, यहां पे पिंक वाले नहीं आने लग जाएंगे। तो जो पॉइंट जिस क्लस्टर को बिलोंग करता है आप सिर्फ उन्हीं सारे पॉइंट्स को यूज करेंगे सेंट्रोइड निकालने के लिए। तो जो फॉर्मूला अभी हमने देखा वो बस इसी चीज को मैथमेटिकली कोडिफाई कर रहा है। भाई अगर मान लीजिए ये xi इस क्लस्टर में बिलोंग नहीं करता है तो ये जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये आई अगर jth cluster में बिलोंग नहीं करता है तो ये पार्ट जीरो हो जाएगा, उसके लिए x आएगा ही नहीं। तो ये कैसे हुआ, जब हमने अभी पिंक क्लस्टर के बारे में बात की थी तो पिंक क्लस्टर में दो ही पॉइंट्स बिलोंग करते हैं, तो दो ही पॉइंट्स के लिए C I equal to J होगा, right, I equal to one के लिए, I equal to to के लिए। तो x1 और x2 को आपने लिया, बाकी को आपने नहीं लिया। आपने जितने पॉइंट्स लिए, राइट, उससे आप इसको डिवाइड कर देंगे, भाई ये सबके लिए नहीं है वन, राइट। ये वाला डिनोमिनेटर देखिए, अब डिनोमिनेटर क्या है, this is basically the number of mu j, cluster j basically. Okay, कैसे भाई, ये डेफिनेशन है, आई अगर जे को बिलोंग करता है तो आप इस चीज को वन रखो, एल्स आप इसको जीरो कर दो। तो आई अगर जे को बिलोंग करता है तो जितने पॉइंट जे को बिलोंग करते हैं उनका काउंट आ जाएगा, एक के लिए एक, एक के लिए एक करते करते जो इसको नहीं बिलोंग करते हैं वहां पे जीरो होगा। तो समथिंग लाइक this. तो ये फॉर्मूला I hope कि अब आपको जो है समझ में आ गया होगा। और अब हम जो है इसका ये पेरेंथेसिस यहाँ पे वाइल लूप अपना बंद हो जाता है। तो यही तो हमने किया था जब हम पिछले वीडियो में Clustering कर रहे थे k-means, तो यही तो किया था कि हर एक पॉइंट का आप डिस्टेंस निकालो हर एक क्लस्टर से, सबसे नजदीक जो क्लस्टर हो उसको उसको असाइन कर दो। ये आपने असाइन कर दिया, डिस्टेंस निकाला, सबसे सबसे नजदीक जो था उसको असाइन कर दिया, इसको आपने आर्गमेन से कैप्चर किया है। अब आप क्या करोगे, एक बार आपने ये सब कर दिया तो अब आप क्लस्टर के कोऑर्डिनेट्स को वापस रीडिफाइन कर दो एंड क्या करो, वापस ऊपर जाओ, keep on doing this. What does until convergence mean here, कि भाई जब तक पॉइंट्स का आना जाना चेंज नहीं होने लगे, कि भाई जब तक पॉइंट्स का इधर उधर जाना रुक ना जाए, राइट, आपके क्लस्टर स्टेबल ना हो जाए, तब तक जो है आप इसको करते रहिए। एक बार ऐसी स्टेज आ गई कि आपके क्लस्टर्स के पॉइंट्स जो हैं इधर उधर जाना बंद हो गए हैं, तो उस केस में आप ये बोल सकते हैं कि आपका कन्वर्जेंस आ गया है, अब जो है आप रुक सकते हैं। सो, इस वीडियो में देखिए हमने k-means algorithm की बात की है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसकी प्रॉपर्टीज की।